हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ egg dosa की रेसिपी, जो बहुत टेस्टी होता है खाने में और बनाने में बिल्कुल आसान है। ये बहुत आसानी से बन जाता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये रेसिपी।
तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास जल्दी पहुँच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्पेशल रेसिपी।
egg dosa बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए डोसा का बैटर। तो हम यहाँ पे डोसे का बैटर ले लिए हैं। अब हम लेंगे एक बॉल और बाउल में डालेंगे दो अंडे को हम तोड़ के डाल लेंगे। हम यहाँ पे दो अंडा ले रहे हैं, आप चाहे तो तीन भी ले सकते हैं। तो दो अंडे को हम तोड़ के डाल लिए। इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची थोड़ा सा चॉप करके, एक छोटे साइज़ के प्याज को हम महीन चॉप करके रखे हुए हैं वो डाल लेंगे। थोड़े से गाजर को हम कद्दूकस करके रखे हुए हैं तो वो डाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता महीन चॉप करके, एक छोटा सा टमाटर इसे चॉप करके हम रखे थे वो डाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। तो ये सब डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से हम मिला लेंगे बस। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लिए। आप देख सकते हैं ये मिक्स हो गया। तो चलिए अब हम डोसा बनाएंगे। तो गैस ऑन करके हम डोसा तावा चढ़ाए हैं। गैस को मीडियम टू स्लो रखेंगे, हाई नहीं रखना है अभी। अब इस पे हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल और इसे ग्रीस कर लेंगे तावा को। आप चाहे तो कॉटन कपड़ा भी ले सकते हैं, ब्रश भी ले सकते हैं। हम यहाँ पे टिश्यू पेपर से कर रहे हैं। अब इस पे डालेंगे थोड़ा सा पानी बैलेंस करने के लिए। अगर तावा हमारा ज़्यादा गर्म हो गया है तो ये पानी से बैलेंस हो जाएगा। तो थोड़ा सा पानी डाल के तावा को पोंछ दीजिए। जैसे नॉर्मली डोसा बनाते हैं ना, सेम वैसे ही बनाना है। अब इस पे हम डालेंगे डोसा बैटर और इसे अच्छे से हम फैला लेंगे जैसे डोसा बनाते हैं। तो इसे हम पूरा फैला लिए। अब इसको थोड़ी देर हम सूखने देंगे। ये थोड़ा सा ड्राई हो गया ना, तो अब इसके ऊपर हम डाल देंगे बटर और बटर को पूरे डोसा पे अच्छे से हम लगा लेंगे। आप बटर की जगह कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो यहाँ बटर हम अच्छे से लगा दिए। इसके बाद हम ये अंडा डाल लेंगे। तो इसे अच्छे से डाल के और पूरे डोसे पे हम इसे फैला लेंगे अच्छे से। आप किसी चम्मच या किसी भी चीज़ से इसे अच्छे से पूरे डोसे पे इसे अच्छे से फैला लीजिए।
इसके बाद हम इसे पकने देंगे, सूखने देंगे, थोड़ा सा ये ड्राई हो जाएगा तो इसे हम पलट लेंगे। तो डेढ़ से दो मिनट लग जाएगा मीडियम गैस पे। आप इसे थोड़ी देर इसे ऐसे ही पका लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ड्राई हो गया है थोड़ा सा। तो इसे हम थोड़ा सा ऐसे किनारे से निकाल लेते हैं और अब हम इसे पलट देंगे। इसे पलट के भी हम 20 से 30 सेकंड के लिए पकाएँगे। बहुत जल्दी बन जाता है ये, ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं डोसा हमारा अच्छे से सिक गया है, क्रिस्पी डोसा बन के तैयार होता है। डोसा हमारा अच्छे से सिक गया है, बस थोड़ा सा ये एक भी इस साइड से सिक जाए तो बस 20 से 30 सेकंड के लिए हम इस साइड भी इसे सेक लिए। तो अब आप देख सकते हैं egg dosa हमारा पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेते हैं। तो इसे हम फोल्ड कर लेते हैं। आप जैसे चाहे इसे फोल्ड कर सकते हैं, आप चाहे तो आधे से फोल्ड कर सकते हैं। हम इसे राउंड फोल्ड कर रहे हैं। आप अपनी मर्जी से जैसे आपको पसंद है वैसे इसे फोल्ड कर लीजिए। और यहाँ हमारा egg dosa तैयार है, हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम काट लेते हैं। और हम यहाँ पे इसे हरी चटनी और टमाटो सॉस के साथ सर्व कर रहे हैं। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ डोसा ज़्यादातर नारियल की चटनी या मूंगफली की चटनी के साथ सर्व करते हैं, तो आपको जो भी चटनी पसंद है आप उस चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, किसी भी चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा ये रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।